आज हम बनाएँगे हरे ताजे मटर से निमोना। हमारे यहाँ यूपी में निमोना कई तरह से बनाया जाता है तो आज मैं उसी में से एक रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो चलिए फटाफट रेसिपी शुरू करते हैं। तो मटर से निमोना बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो कप ताज़ा मटर लिया है। मटर के शुरुआती दिनों में मटर बिल्कुल सॉफ्ट और मीठा रहता है और जैसे जैसे मटर का सीज़न ऑफ़ होता है, मटर के दाने टाइट होने लगते हैं और उसमें उतना स्वाद भी नहीं रहता है। तो निमोना बनाने के लिए हम एकदम ताज़ा और मीठा मटर लेंगे तो निमोना ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होगा। तो मैंने यहाँ पर दो कप मटर लिया है तो इसमें से दो टेबल स्पून मटर हम अलग कर लेंगे और बाकी मटर को मिक्सी जार में डालकर दरदरा पीस लेंगे। इसमें हम पानी नहीं डालेंगे क्योंकि इसका फाइन पेस्ट नहीं तैयार करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने मटर को दरदरा पीस लिया है और इसमें देखिए कुछ मटर के दाने साबुत भी हैं तो इसी तरह से हमें चाहिए। तो इसको हम निकाल कर बाउल में रख लेंगे। तो अब मैंने यहाँ पर लिया है छह से सात लहसुन की कलियाँ और लगभग डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और चार हरी मिर्च लेंगे क्योंकि इसमें हम लाल मिर्च पाउडर का यूज़ कम करेंगे, इसलिए हरी मिर्च थोड़ा ज़्यादा लेंगे। और साथ में एक छोटा बंच धनिया पत्ती मैंने धुल कर और साफ़ करके रखा है। सभी चीज़ों को मिक्सी जार में डाल देंगे और साथ में थोड़ा सा पानी डालकर इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसका पेस्ट तैयार हो गया है। अभी हम इसको साइड में रखेंगे। अब निमोना बनाने के लिए कढ़ाई में हम सरसों का तेल डालेंगे और यहाँ पर तेल हम थोड़ा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि निमोने में तेल का यूज़ थोड़ा ज़्यादा होता है, तभी बढ़िया स्वाद आता है। तेल के गर्म होने पर अब हमें इसमें आलू फ्राई करना है। तो मैंने पाँच मीडियम साइज़ के आलू छीलने के बाद इस तरह से लंबे और थोड़ा सा मोटे टुकड़े में कट कर लिया है। आप आलू का शेप अपनी पसंद अनुसार रख सकते हैं। इस आलू को तेल में डालकर फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हम फ्लेम हाई करके थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते हुए आलू को फ्राई करेंगे। तो करीब मैंने इसको चार से पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर फ्राई कर लिया है और आलू आधा पक चुका है तो अब हम इसको निकाल लेंगे। तो तेल थोड़ा ज़्यादा है तो अभी हम इसमें से तेल निकाल लेंगे क्योंकि तेल की ज़रूरत हमें बाद में भी पड़ेगी। कढ़ाई में लगभग तीन टेबल स्पून तेल बचा हुआ है, अब इसमें ये मटर डाल देंगे और फ्लेम मीडियम टू हाई करके इसको थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते हुए अच्छी तरह से भूनेंगे।
करीब छः मिनट हुआ है और आप देख पा रहे होंगे मटर का पानी काफ़ी हद तक सूख चुका है। तो अब हम इसको कंटिन्यू इस तरह से चलाते हुए भूनेंगे ताकि मटर अच्छी तरह से भून जाए और ये जले भी नहीं। तो मटर देखिए अच्छी तरह से भून चुका है और इसका कलर भी खराब नहीं हुआ है। इसको हम बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा भूनने से भी मटर का मीठापन खत्म हो जाता है। तो अब हम मटर को निकाल लेंगे और कढ़ाई में फिर से हम तेल डालेंगे। तो जो तेल मैंने कटोरी में निकाल कर रखा था, उसी में से थोड़ा सा तेल हम इसमें डाल देंगे। मैंने यहाँ पर लगभग दो टेबल स्पून तेल और डाल दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर और ज़्यादा तेल ले सकते हैं, क्योंकि निमोने में तेल का यूज़ थोड़ा ज़्यादा होता है। तो तेल के गर्म होने पर अब इसमें आधा छोटा चम्मच मेथी दाना डाल देंगे और मेथी दाना के चटकने पर अब इसमें डाल देंगे दो से तीन चुटकी हींग। हींग ज़रूर डालेंगे क्योंकि इससे निमोने का स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। हींग डालने के साथ साथ ही इसमें डाल देंगे एक छोटा प्याज छोटे टुकड़े में कटा हुआ। प्याज को हल्का सा सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए प्याज सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर छोटे टुकड़ों में कटे हुए। तो साथ में डाल देंगे थोड़ा सा नमक। तो मैंने अभी एक छोटा चम्मच डाल दिया है नमक और बाद में और नमक इसमें ऐड करेंगे। टमाटर को हल्का सा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। बहुत ज़्यादा इसको मैश नहीं करना है। तो यहाँ पर देखिए टमाटर थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें हम ये धनिया पत्ती, लहसुन, अदरक का जो पेस्ट तैयार किए थे उसको डाल देंगे। अब करीब एक मिनट तक पकाने के बाद इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। निमोने में हम बहुत ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा मसाला डालने से भी निमोने का स्वाद सब्ज़ी जैसा हो जाता है। उसमें मटर का कोई स्वाद आता ही नहीं है, इसीलिए हम इसमें कम मसालों का यूज़ करेंगे। इसमें हम डाल देंगे एक टेबल स्पून धनिया पाउडर और साथ में डाल देंगे लगभग आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर का यूज़ बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे क्योंकि हम पहले हरी मिर्च भी इसमें पीस चुके हैं। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। मसालों का यूज़ बहुत ज़्यादा करने से निमोने का स्वाद भी चेंज हो जाता है और इसका कलर भी खराब हो जाता है। तो यहाँ पर हम इसीलिए मसालों का यूज़ कम करेंगे। सभी मसालों को अच्छी तरह से चला लेंगे और अब इसमें हम डाल देंगे दो टेबल स्पून जो मटर हम पहले बचा कर रखे थे वो साबुत मटर। मटर को हम इसी समय डाल देंगे ताकि मटर भी अच्छी तरह से पक जाए। तो करीब दो मिनट तक सभी चीज़ों को अच्छी तरह से भून लेंगे। अब इसमें हम ये भुना हुआ मटर डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो मटर हमारा पहले से ही अच्छे से भून चुका है और मसाला भी हमने भून लिया है। तो अब इसको भूनने की ज़रूरत नहीं है, बस सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिलाने के बाद अब इसमें हम पानी डालेंगे।
तो पानी आप अपनी पसंद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, यानी कि निमोना आपको जितना गाढ़ा या पतला रखना है उसके अनुसार पानी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर लगभग दो से ढाई ग्लास पानी डाल रही हूँ। तो बस पानी डालने के बाद अब फ्लेम हाई करके इसमें उबाल आने देंगे। तो निमोने में देखिए बहुत अच्छे से उबाल आने लगा है। अब इसमें हम ये फ्राई किए हुए आलू डाल देंगे। आलू डालने के बाद चला देंगे। अब इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच नमक हम पहले भी डाले हैं तो उसको भी ध्यान में रख के डालेंगे। तो एक बार फिर से चलाने के बाद अब इसको ढक कर लो फ्लेम पर करीब छः से सात मिनट तक पकने देंगे। यानी कि आलू जब तक सॉफ्ट नहीं हो जाता है तब तक हम इसको पकने देंगे। निमोना अच्छी तरह से पक चुका है और इस पर कलर भी बहुत बढ़िया आ गया है। अब इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। अभी हम फ्लेम ऑफ करके इसको ढककर पाँच मिनट के लिए इसी तरह से रहने देंगे ताकि गरम मसाले का फ्लेवर इसमें अच्छे से आ जाए। तो देखिए बहुत बढ़िया निमोना बना है। इसको आप चाहें तो चावल, रोटी किसी के भी साथ खाएं, सभी के साथ खाने में बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। तो दोस्तों, आपको ये निमोने की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव ज़रूर दें। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें।